हेलो फ्रेंड्स हमताज कीचन में आपका स्वागत है तो आज हम बनाने जा रहे हैं मैंगो शेक तो मैं आज आपको दो मैंगो से बहुत सारा मैंगो शेक बनाना बताऊंगी यह ट्रीक आपको कोई नहीं बताएगा मैं आपको यह ट्रीक बताऊंगी और आप इस वीडियो को बूरा देखे मत देखना पूरा वीडियो देखना कमी टाइम का वीडियो है चली तो बनाना शुरू करते हैं तो मैंने हं यहाँ पर फन सबूसरे मुड़ कर लिया है चली तम दिखाती हूं और इसमें हम क्या के समान इस्तेमाल करेंगे तो यहां पर मैंने एक गिलास दूद लिया है और दूद हमारा बॉयल हुआ है ठंडा दूद है हमारा और यहां पर मैंने थोड़े से बरफ लिये हैं और मैंने यहां पर चीनी लिये चीनी हम स्वाद अनुसा डालेंगे जितनी चीनी की जरुद पड़ेगे और यहां पर मैंने जो इसका में पार्ट है इस शेक का मलाई है तो मैंने यहां पर ताजे दूद की मलाई लिये है और यहां पर मैंने थोड़ से ड्राइ फूड लिये अगिए में में जाल लिया हैं आदया दूट डाल लेंगे आदा बिचालेंगे अजया हमारा पैस्ट बन गई है अब हम इसमें मलाई डालेंगे जो हमने मलाई ली है एक कटोरी मिलाई ये हमारे ताजे दूद की मिलाई है चलिए तो इसमें बरफ भी डाल देंगे अब हम चेनी भी डाल देंगे चेनी पांच चमट डाली है बाकी हम बाद में टेस्ट करके डालेंगे चेनी तो देखो दोस्तों यहां पर कितना क्रीमी कितना मलाईदार हमारा मिलक शेक तयार हुआ है चलिए तो मैं आपको सर्व करके दिखाती हूं कि इसमें बना है तो सबसे पे मिल की डालेंगे आइस क्रीमी आपको इसी भी आइस क्रीम ले मैं सकते हैयं अगर आप आइस क्रीम बिना ले तो भी यह बहुत अच्छा लगता है ज़स्टे सा हम सजा देते हैं अब और उप यह कि ईए तो बाद आम लगा देंगे तोड़ा सा पीस्ता लगा देंगे अब हम इसमें ये मिल जो हमने बनाए है ना मैंगो शेक ये इसमें डाल देंगे अब हम आम के छोटे-छोटे से हमने पीस कट करे थे ये डालेंगे थोड़े से बदाम थोड़ा सा पिष्टा थोड़े से किश्मिश अब हम यहाँ पर टूटी-फूटी लगा देंगे ये देखने में बड़ी सुन्दर लगती है तो देखना दोस्तों यहाँ पर हमने कितने सारे गिलास बनाए हैं दो मैंगो से इतने सारे नो गिलास बने हैं हमारे आप भी इसी तरह बनाईएगा अपने बच्चों को अपने घरवालों को महमानों को खुश कर येगा इसी तरह से बनाईएगा मैंगो शेक